नमस्कार।
नमस्कार।
माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी, मैं दक्षिण गोवा की बूथ नंबर तीस के बूथ अध्यक्षा शैला पारसेकर बात कर रही हूँ। मेरा आपसे एक सवाल है कि सर, टेन ईयर चैलेंज की चर्चा दुनिया भर में हो रही थी। दो दिन पहले भारत में हमने सोशल मीडिया पर पाँच ईयर चैलेंज को वायरल होते देखा है। पाँच वर्षों में क्या बदला है? लोग इसकी तस्वीरें शेयर कर रहे थे। आपके अनुसार पिछले पाँच वर्षों में क्या परिवर्तन हुआ है?
शैला जी नमस्कार। मैं सबसे पहले तो मेरे परम मित्र, आप बैठे, बस हाँ, शैला, शैला जी बैठिए। मैं सबसे पहले तो मेरे परम मित्र और गोवा के लोकप्रिय मुख्यमंत्री और एक प्रकार से आधुनिक गोवा बनाने के आर्किटेक्ट, ऐसे मेरे मित्र मनोहर जी का स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो इसके लिए प्रार्थना करता हूं। और इस स्थिति में भी जिस प्रकार से वो काम करते हैं, हम सब कार्यकर्ताओं के लिए मनोहर जी का ये जो जज्बा है काम करने के लिए, उनके, उनकी जो एक धगस है, वो सचमुच में प्रेरणा देने वाली है। साथियों, मैं आपके सवाल शैला जी ने जो पूछा है उसका तो जवाब दूंगा ही, लेकिन उसके पहले मैं जब गोवा के लोगों से बात कर रहा हूं तो मैं जरूर एक बात करना चाहता हूं। मुझे बताया गया है कि माइनिंग के बारे में गोवा में काफी चिंता है और चिंता बहुत स्वाभाविक है। हम रास्ते ढूंढने के लिए भरपूर प्रयास कर रहे हैं। केंद्र सरकार, राज्य सरकार और हमारे दोनों गोवा के सांसद इस दिशा में प्रयास कर रहे हैं। इस विषय के जानकार लोगों से बातचीत हो रही है। गरीब की रोटी को कैसे बचाया जा सके उसके लिए प्रयत्न हो रहे हैं। सोशल मीडिया पर जो कुछ चलता है मैं उसे भी देखता हूं। और आपको इस बात के विषय में जाने से पहले मैं ये भी कहना चाहूंगा कि आपको मालूम है संकट पैदा हुआ सुप्रीम कोर्ट के एक निर्णय के बाद। हम लोगों की कोशिश रहेगी कि उसमें से कैसे रास्ते निकले, क्योंकि गोवा की पूरी अर्थव्यवस्था के केंद्र बिंदु में हजारों लोगों को रोजी रोटी देने में ये माइनिंग का बहुत बड़ा काम है। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि जो भी न्यायिक प्रयास किए जा सकते हैं करने में हम कभी पीछे नहीं रहेंगे। गोवा का विकास, गोवा के गरीब की चिंता, ये हम सब की चिंता है।
शैला जी, आपने सही पूछा, सोशल मीडिया की बात कही आपने। आ, मैंने भी नोटिस किया कि पांच वर्षों में क्या बदलाव आया है, इसको लेकर लोग बड़े ही दिलचस्प तरीके से अपने अपने अनुभव शेयर कर रहे हैं। पांच साल में हुए परिवर्तन को दिखाने के लिए उनकी क्रिएटिविटी से तो मैं सचमुच में हैरान हो गया। पांच वर्ष पूर्व दुनिया भारत को एक अलग नजरिए से देखती थी। वो भारत जहां से केवल घोटालों, बिजली संकट और आर्थिक तंगी के समाचार आते थे। आज देखिए कैसे हमारे प्रति विश्वास का नजरिया बदल गया है। तब विश्व भर में चर्चा हो रही थी कि भारत दुनिया की फ्रेजाइल फाइव यानी पांच कमजोर अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। अब भारत दुनिया की सबसे तेज गति से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है। Fragile five to fastest growing economy का ये बदलाव भारत ने देखा है। देश विदेश की हेडलाइंस में तब सरकार के Scams हुआ करते थे। आज देश और दुनिया की हेडलाइंस में भारत के स्कैम की कहीं चर्चा नहीं है, स्कैम का कहीं नामो निशान नहीं है। अगर चर्चा है तो नई नई Schemes की है। यानी पांच साल में एक बड़ा बदलाव है कि देश स्कैम से निकलकर Schemes की ओर आगे बढ़ा है। तब स्वयं प्रधानमंत्री को ये कहते हुए सुना गया कि देश में माओवादी हिंसा हावी हो रही है। आज माओवाद से प्रभावित जिलों की संख्या बहुत ही कम रह गई है। यह हमारे जवानों की बहादुरी और जनता जनार्दन के सहयोग से संभव हुआ है। हमने माओवादियों के खिलाफ हारी हुई लड़ाई को जीत में बदल दिया। यानी from losing the battle to winning the battle against Maoist, ये बदलाव सिर्फ पांच साल में हुआ है। तब पांच साल पहले ये हेडलाइंस थी कि भारत में शौचालय भी नहीं है, जिससे महिलाओं को शर्मनाक स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। हमने मात्र साढ़े चार साल में नौ करोड़ से अधिक शौचालय बनवाए हैं। पांच साल पहले हमारा सैनिटेशन कवरेज सिर्फ 38% था, लेकिन अब ये बढ़कर के 98% हो गया है। ये बदलाव भी हमने देखा है। वो एक दौर था जब हाई इन्फ्लेशन और लो ग्रोथ था, और अब लो इन्फ्लेशन और हाई ग्रोथ का दौर है। तब दुनिया ये बात करती थी कि भारत में 70 करोड़ लोग नॉर्दर्न ग्रिड फेल हो जाने के कारण अंधेरे में डूब गए, और आज दुनिया में ये बात हो रही है कि भारत में अब तक अंधेरे में रहे करोड़ों घर रोशन हो चुके हैं। ये कुछ चीजें मैंने गिनाई हैं, पर आप हैशटैग फाइव ईयर चैलेंज की टाइमलाइन पर जाकर देख, देखेंगे तो कैसे कैसे लोग पिछले पांच साल में आए बदलाव को दिखा रहे हैं। आप भी गोवा के अंदर जो भी परिवर्तन आपको दिखता है, लोगों के जीवन में जो परिवर्तन आया है, उसके बारे में सबके साथ शेयर करें। अपने अपने बूथ के लोगों को ये बताएं कि पिछले पांच वर्षों में देश में कितना बड़ा बदलाव आया है। मुझे पूरा विश्वास है कि जनता जनार्दन को जब आप इसे सही तरीके से समझाएंगे तो निश्चित रूप से उनका आशीर्वाद हमें मिलेगा।